आज की यह वीडियो BC एजेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप सभी को मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से कि पेटीएम BC पॉइंट कैसे लें, महीने की अच्छी कमाई कैसे करें और पेटीएम BC पॉइंट ग्राहक सेवा केंद्र खोलने के लिए आपको इसकी क्या ज़रूरत है, सुविधा कैसे ले पाएंगे, सारी चीज़ें आपको इसमें दिखाने वाले हैं। तो स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखते रहें और पूरे इन्फॉर्मेशन आप लेते रहें ताकि आप पूरी बात समझ पाएँ। How to get Paytm BC point. तो पेटीएम BC पॉइंट क्या है इसको जान लें। प्रदाता कंपनी को आज भारत में हर कोई जानता है, यानी कि पेटीएम को हर कोई जानता है और अभी के समय में लोगों का विश्वास है, पेटीएम बनता जा रहा है विश्वास और लोगों की कमाई जो कैसे हो, नई सुविधा कैसे प्रदान करने की जो बात हो पेटीएम में, वो सारी चीज़ें जो एजेंट हैं उनको जानना ज़रूरी है कि कैसे अच्छी कमाई कर सकते हैं। तो जो बहनें BC सखी बनी हैं पेटीएम बैंक के ज़रिए, उनके लिए तो बिल्कुल ये जानना ज़रूरी है। और जो अदर से हैं, यानी कि अन्य एजेंसियों से हैं, जैसे आपका बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, एसबीआई होगा, उनके लिए भी अपडेट है। बट सबसे पहले यहाँ पर मैं पेटीएम की बात करना चाहूँगा। पेटीएम BC पॉइंट BC बनने के लिए आपको पेटीएम बैंकिंग के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा और वहाँ पर आपको एक लिंक दिखेगा जिसका नाम है पेटीएम BC, जिस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक छोटा सा आवेदन फॉर्म खुल जाएगा और उस आवेदन फॉर्म की जानकारी पूछी जाएगी। ध्यानपूर्वक भरकर आपको फॉर्म को सबमिट कर देना होगा और फॉर्म आपको देखने के लिए फॉर्म को यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे मैंने क्लिक कर दिया तो ये देखिए सिंपली आपको कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा, जैसा स्क्रीन पर आपको देखने को मिल रहा है पेटीएम बैंक्स। यहाँ पर कुछ डिटेल्स फिल करने होंगे, जैसे यहाँ पर देखने को आपको मिल रहे होंगे, ये चीज़ें आपको फिल कर लेनी है। ठीक है, फिल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर सबमिट वाला बटन आपको दिख रहा होगा, इस सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके कर लेना है। तो फिलहाल चलिए अब मैं आगे आपको ले चलता हूँ और सारी चीज़ें आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर आपके सामने है कि पेटीएम BC पॉइंट एजेंट कैसे बने। तो पेटीएम BC पॉइंट एजेंट बनने के लिए आपको क्या करना होगा, इसके फ़ायदे क्या है, बहुत सारे होने वाले जो फ़ायदे हैं वो आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपको जो एक ट्रेडर्स कंपनी है, वर्कर्स बन जाना है, यानी कि BC सखी बन जाना है और आपकी खुद की एक बैंक खुल जाएगी जिसके माध्यम से आप अपने ग्राहकों को बहुत सारी सुविधाएं दे पाएंगे। जैसे कि अपने ग्राहकों को पेटीएम का नया अकाउंट खोल सकते हैं और सबसे बड़ी चीज़ आप खाते में पैसे निकासी, मनी ट्रांसफ़र, केवाईसी आदि सुविधाएं देंगे। तो इन सारी सुविधाओं के लिए आपको अच्छी खासी रकम मिलने वाली है। हालांकि यहाँ पर पहले पूरी बात आप समझ लीजिए, BC पॉइंट के लिए खर्च कितना आएगा। तो BC पॉइंट बनने के लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा, लेकिन आपको कुछ एड एडिशनल खर्च हो सकते हैं, जैसे आपके पास दुकान नहीं है और कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह वगैरह सिस्टम नहीं है, तो वो सारी चीज़ें आपको खुद लेना होगा। और BC एजेंट बनने के बाद आपको ज़्यादा भटकना नहीं होगा, आपकी एक बैंकिंग फाइनेंस होगी और आप खुद अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। ठीक है, फॉर्म में क्या क्या लगेगा, अपना पूरा नाम आपको फिल करना होगा, इसके बाद आपकी पूरी कंप्लीट एड्रेस होगी, इसके बाद आपका पिन कोड होगा। ये सारी चीज़ कहने का मतलब आपका परमानेंट एड्रेस, सारी चीज़ आपको फिल करनी होगी। इसके बाद दोस्तों who can become a BC agent, मतलब पेटीएम जो बैंक है इसमें कौन खोल सकता है ये पूछ रहा है आपसे, ये बताना चाह रहा है। तो पेटीएम बैंक खोलने के लिए आपके पास एक दुकान या फिर आउटलेट होना चाहिए और Paytm payment bank AC agent बनने के लिए कम से कम बारह पास होना ज़रूरी है। और पेटीएम पेमेंट बैंक एजेंट बनने के लिए आपको कंप्यूटर थोड़ा बहुत आना चाहिए, यानी कि बेसिक कॉन्सेप्ट जो होता है वो आना चाहिए। आपके पास पेटीएम पेमेंट बैंक खोलने के लिए एक स्मार्टफोन और लैपटॉप होना चाहिए। अगर आप Paytm payment bank AC agent बन रहे हैं तो आपको एक फिंगरप्रिंट डिवाइस जो मार्फो का आता है या फिर थ्री एम का आता है, कोई भी रह सकता है, सभी एक्सेप्ट करेगा। और पेटीएम एटीएम लगवा कर भी कमाई आप कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। जो भी बहनें मतलब पेटीएम से बीसी सखी बनी हैं उन बहनों के लिए बहुत ही आसान है और बड़े ही आसान से आप बहुत ज़्यादा रुपया कमा सकती हैं। तो यहाँ पर आपको पेटीएम नियर बाई के वाई सी पॉइंट दिख रहा है। इस प्रकार आप कर सकते हैं। बेनिफिट्स आपको क्या मिलेंगे, क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे, ये चीज़ आप जान लीजिए। पेटीएम जो पेमेंट बैंक है बीसी सखी को, तो आपकी दुकान के खाते खुल जाएंगे और पेटीएम का बैंक का जो खाता है वो निःशुल्क खोला जाएगा। यहाँ पर पेटीएम पेमेंट बैंक का खाता खोलने पर आपके ग्राहकों के एटीएम कार्ड भी उपलब्ध करा दिए जाएंगे। ग्राहकों के पास आकर अपने पेटीएम का जो पेमेंट बैंक खोलने के बाद पैसा जमा कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। ये सारी सुविधाएं मिलेंगी, यानी कि पूरा टोटल बैंकिंग सर्विस वाला सिस्टम आपको मिल जाएगा। तो इस प्रकार पेटीएम ऐसी जो है आप बीसी एजेंट बनकर काम कर सकती हैं और पेटीएम का एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, सारी चीज़ें। तो जो भी बहनें पेटीएम से काम कर रही हैं, अगर अपना अर्निंग और बढ़ाना चाहती हैं तो ये काम कर सकती हैं, ठीक है। फिलहाल अगर कोई हेल्प चाहिए, कोई जानकारी चाहिए तो आप वीडियो पर कमेंट करके पूछिएगा। साथ में आप अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हमारा उद्देश्य है सभी को सही और सकारात्मक न्यूज़ देना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। तो बस आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद।